नमस्कार पनाम हमारे सभी किसान भाईयों को आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से फार्मिंग निसाद चैनल में और आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि जो धान की फसल में खर्पतवार नासक हार्भी साइड का प्रियोग किया जाता है वो कौन सी करें और कौन सी करें ताकि अधिक या अच्छी मात्रा में हमारे फसल पे कोई प्रकार का नुखसान ना हो और अच्छा सभी प्रकार के खर्पतवार नश्ट हो जाएं तो बात करेंगे अगर आप अपने खेत में नौमनी गोल्ड का प्रियोग करते हैं तो इसके बीचीत्र बाते आपको कौन स खर्पतवार नास कर सकती है चावल के प्रमुख के लिए सुरच्छित है और चोड़ी पत्ती वाले खर्पतवार धान के लिए सुरच्छित है और आप आसानी से इसका प्रियोग कर सकते हैं विदी खर्पतवार की अच्छी प्रकार से नश्ट करने के लिए आपको खेत मे पानी 10-15 दिन तक रखें और सौधानिया क्या बरतनी है आपको रेत और या उर्वर के साथ मिलाकर बोतल से न डालें किसान भाईयो कीट नासक और सलफर के साथ न डालें और सौधानिया आपको ध्यान पूर्वाक अगर पानी खेत में है तो इसका प्रियोग न करें या बारी सोने वाली है छे गंटे के अंदर तो इसका प्रियोग बिल्कुल मत करें आप चाहे तो नोट कर सकते हैं डोज के नॉमनी गोल्ड के डोज की मात्रा की बात करें तो 80 ml से 120 ml एकड प्रति एकड डाल सकते हैं और डेड़ सो अच्छे से घोल बना करके इस्प्रे कर सकते हैं मात्र एक एकड में और इसकी पैकिंग की बात करें तो 10 ml से लगा करके एक लीटर तक पाऊ जाता है किसान भायू